आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा आज क्वेश्चन है कि हमें दे रखा है the direction ratios of the line AB and AC हमारे पास गिवन है वन टू माइनस टू और AC के क्या है टू माइनस थ्री एंड सिक्स। और हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा direction ratios of bisector of triangle of angle B A C, मतलब बी ए सी जो एंगल है उसके bisector का हमें d.r.s बताना है, ठीक है, डायरेक्शन रेशियोज बतानी है। तो देखो सबसे पहले मैं AB की जो d.r.s है, जो डायरेक्शन रेशियोज है, मैं उसको पहले डायरेक्शन कोसाइंस लिख देता हूँ उसके, ठीक है। सेम मैं AC के भी डायरेक्शन कोसाइन लिख देता हूँ। तो देखो सबसे पहले मैं क्या लिख रहा हूँ, direction cosines for AB, ठीक है। तो हमें देखो पता है क्या कि अगर ये हमारा डायरेक्शन कोसाइन है, डी सी है, तो ये किसकी इक्वल होता है, ए अपॉन में root A square plus B square plus C square, जहाँ पे ए बी सी क्या है हमारे d.r.s होते हैं, डायरेक्शन रेशियोज होते हैं, ठीक है। तो देखो सेम वे में अगर मैं AB का लिखना चाहूँ तो इसका एल वन क्या हो जाएगा हमारा ए। तो देखो ए क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट, मतलब ये जो एक्स वाला है ना हमारा d.r.s का वन, तो ये हो जाएगा वन अपॉन में रूट ऑफ रूट किसका, इन तीनों के स्क्वायर को ऐड करके उसका रूट लेना है हमें। तो क्या हो जाएगा वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस माइनस ऑफ टू का स्क्वायर। तो बेसिकली ये क्या आ जाएगा हमारा वन अपॉन में root one plus four plus ये भी फोर हो जाएगा, तो वन बाय रूट नाइन, जिसको हम क्या लिखते हैं वन बाय थ्री। तो ये आ गई हमारे एल वन। सेम हम क्या निकालेंगे अभी एम वन, वो क्या हो जाएगा, देखो ये तो वन था, अब ये टू है, तो टू अपॉन में ये तो अंदर का नीचे का तो डिनोमिनेटर सेम ही रहेगा, मतलब रूट नाइन, मतलब बेसिकली क्या है वो थ्री। तो एम वन क्या आ गया हमारा root one square plus two square plus minus of two का होल स्क्वायर, ये क्या आ जाएगा टू बाय रूट नाइन, मतलब ये आ गया two by three, root nine क्या हो गया अपना थ्री, ठीक है। सेम अब एन वन निकालेंगे, ये क्या हो जाएगा, इसमें देखो ये वन हो गया टू हो गया, ये क्या है जेड वाला क्या है माइनस टू, एन वन क्या आ जाएगा माइनस टू अपॉन में ये सेम चीज़ मतलब रूट नाइन मतलब माइनस टू अपॉन में थ्री। तो देखो ये हमने डी डी सी निकालने हैं इसके, ठीक है, डायरेक्शन कोसाइन निकालने हैं किसके, ए बी के। अब हम किसके निकालेंगे, ए सी के। AC, AC के हमारे पास गिवन है d.r.s, ठीक है, two minus three and six, इसकी हेल्प से हम निकालते हैं। देखो direction cosines for AC, ठीक है, तो मैं इसको ले रहा हूँ एल टू, तो ये क्या हो जाएगा, इसका दे रखा है हमें टू, टू अपॉन में रूट, रूट में क्या आएगा two square plus minus three का square plus six square, two square plus minus three का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमारा टू अपॉन में रूट फोर्टी नाइन ठीक है, इसको निकालेंगे फोर्टी नाइन आएगा बट ये क्या है सेवन का स्क्वायर तो बेसिकली यहाँ पे आएगा two by root forty nine का क्या लिखेंगे हम सीधा सेवन ठीक है, ये तो एल टू हो गया, अब एम टू कैसे निकालेंगे एम टू में हम, ये देखो ये माइनस थ्री है तो ये क्या हो जाएगा M two minus three by ये रूट फोर्टी नाइन सेम यही आएगा, ये क्या आ जाएगा रूट फोर्टी नाइन को सॉल्व करेंगे क्या आ जाएगा सेवन ये हो गया हमारा एम टू अब हम निकालेंगे एन टू एन टू क्या होगा सिक्स अपॉन में रूट फोर्टी नाइन बेसिकली क्या होगा सिक्स बाय सेवन तो देखो हमने क्या निकाल लिया अभी? डी सी निकालेंगे इसके ए बी के और AC के। वो क्या है हमारे L one M one N one L two M two N two और हमें निकालना क्या था? d.r.s निकालने थे bisector of angle B A C अब देखो हम डी डी सीज निकाल रहे हैं तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं? D C of bisector of triangle of angle B A C पहले हम डी सी निकालेंगे, फिर उसको डायरेक्शन रेशियो में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है तो देखो, सबसे पहले अभी मैं क्या निकालता हूँ? D Cs of bisector of angle B A C ठीक है, अभी मैं डी सीज निकाल रहा हूँ, ठीक है डायरेक्शन कोसाइंस तो देखो एल क्या होता है हमारा? एल वन ये जो हमारा एल वन था माइनस में ये जो हमारा एल टू था। एल वन माइनस का एल टू तो एल वन की हमारे पास वैल्यू थी one by three L two की वैल्यू थी हमारे पास two by seven L C M लेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास वन बाय ट्वेंटी वन ये एल हो गया सेम एम निकालेंगे हम एम क्या होगा? M one minus M two ठीक है एम वन है हमारा two by three M two हमारा माइनस थ्री बाय सेवन ठीक है तो जब इसको सॉल्व करेंगे हमारे पास आएगा twenty three by twenty one same N निकालेंगे N one minus N two ये क्या आ जाएगा हमारे पास? ये आ जाएगा हमारे पास minus two by three negative of six by seven ठीक है सिक्स बाय सेवन तो इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमें क्या देगा? Minus minus thirty two by twenty one but ये क्या निकालना है हमने? डायरेक्शन कोसाइन निकालने हैं और हमें क्वेश्चन में निकालना क्या था? डायरेक्शन रेशियोज तो देखो, हमें पता है क्या? अगर हम इसे कहते हैं डी सी एस इसे क्या कहते हैं? d.r.s ये क्या होते हैं? डायरेक्शन रेशियोज और ये क्या होते हैं? डायरेक्शन कोसाइंस होते हैं हमारे। ठीक है? तो अगर ये डी सी है और ये डी आर है तो सेम वे अगर हम इसे देखें तो एल क्या है हमारा डी सी तो ऊपर वाला ये जो टर्म है, अगर हम इसे ऐसे देखें L equal to A by root A square plus B square plus C square के टर्म्स में तो देखो L equal to one by twenty one तो इसकी जो नीचे का डिनोमिनेटर है, वो देखो एल में भी सेम है एम में भी सेम है और एन में भी सेम है। इसका मतलब root A square plus B square plus C square की वैल्यू क्या है हमारे पास? ट्वेंटी वन उस सेंस में अगर एल, ये भी एल, तो ए यहाँ पे क्या है, ए की जगह वन। सेम वे एम में देखेंगे तो यहाँ पे क्या होता है बी, एन में देखेंगे तो यहाँ पे क्या होता है सी, और ए बी सी हमारे क्या होते हैं डायरेक्शन रेशियोज। तो मैं ये कह सकता हूँ इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे of bisector of angle B A C के डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे, वो क्या होते हैं, देखो A comma B comma C इस टर्म्स में होते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमारा ए है, यहाँ पे क्या है हमारा वन, तो ए की जगह हम क्या लिखेंगे वन, बी की जगह क्या लिखेंगे ट्वेंटी थ्री, सी की जगह माइनस थर्टी टू, ठीक है। ए की जगह मैंने लिखा वन, बी की जगह लिखा ट्वेंटी थ्री और सी की जगह लिखा माइनस थर्टी टू। तो हमसे क्या पूछे थे, यही पूछे थे। तो हमारे पास डायरेक्शन रेशियोज क्या आ गए one, twenty three and minus thirty two. तो यही था हमारा solution and thank you for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।